राधे राधे, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज सुनते हैं आंवला नवमी की व्रत कथा। एक गांव में एक सेठ और सेठानी रहते थे। उनके पांच बेटे और पांच बहुएं थीं। सेठानी और सेठ बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे। वे बहुत दानवीर थे और धनवान भी थे। उनके पास इतना सोना चांदी था कि उनको समेटने के लिए, उसको रखने के लिए कई नौकर चाकर थे और वे भी धन को गिनने के बजाय तराजू में तौलकर धन रखते थे। मतलब ये कि सेठ जी के पास इतना पैसा था कि सात पुश्ते भी घर बैठकर खाए तो भी धन खत्म नहीं होगा। जो सेठानी जी थी उनका एक नियम था, वो रोज पूजा करके एक सोने का आंवला दान देती थी और फिर खाना खाती थी। इस तरह सेठ सेठानी बहुत आराम से अपनी ज़िंदगी चला रहे थे। लेकिन एक दिन सेठानी की बहुओं ने सोचा, यदि माँ इस तरह रोज एक सोने का आंवला दान करती रही तो कुछ ही दिनों में हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा, तो क्यों ना माँ से कहा जाए कि वो रोज सोने की जगह एक सादा आंवला दान करें। और फिर सभी बहुएं अपनी सासू जी के पास जाकर कहती हैं कि वो सोने की आंवले की जगह एक सादा आंवला दान करके खाना खा लिया करें। सेठानी जी उनकी बात मान लेती हैं और रोज सोने की जगह एक सादा आंवला दान करने लग जाती हैं। पर कुछ ही दिनों के बाद उनकी बहुओं को सेठानी जी का वो सादा आंवला दान करना भी अच्छा नहीं लगता और वे सभी सासू जी को सादा आंवला दान करने से भी मना कर देती हैं। अपनी बहुओं की ये बात सुनकर सेठ जी और सेठानी जी को बहुत दुख होता है और वे अपना घर छोड़कर कहीं दूर निकल जाते हैं। अब सेठ सेठानी जी चलते चलते जंगल में पहुंच जाते हैं। उस दिन सेठानी जी ने आंवला भी दान नहीं किया था, इसीलिए उन्होंने खाना भी नहीं खाया था। जंगल में पहुंचते पहुंचते रात हो जाती है और सेठ सेठानी जी वहीं एक घने पेड़ के नीचे सो जाते हैं। उन्हें देखकर भगवान सोचते हैं कि आज मेरे भक्त का मान मुझे ही रखना होगा। और जहां सेठ सेठानी जी सो रहे थे।
वहाँ भगवान की कृपा से एक सोने के आंवले का पेड़ हो जाता है और जब सुबह उनकी आँख खुलती है तो वो देखते हैं कि कई सोने के आंवले जमीन पर पड़े थे। अब सेठानी जी उन आंवलों में से एक आंवला दान कर देती हैं और सेठ जी और अपने लिए खाना बनाकर खाती हैं और वे दोनों वहीं अपने लिए घर बनाकर रहने लगते हैं। धीरे धीरे सेठ जी का व्यापार बढ़ने लगता है और वापस उनके पास खूब सारा धन इकट्ठा हो जाता है और अब फिर से सेठानी जी एक सोने का आंवला दान करने लग जाती हैं। उधर सेठ जी और सेठानी जी के घर से निकलते ही उनके बेटों और बहुओं में आपस में झगड़े होने लगते हैं और इस कारण उनका व्यापार घाटे में जाने लगता है और सारी पूंजी खत्म हो जाती है और उन्हें मजदूरी करने के लिए निकलना पड़ता है। एक दिन काम की तलाश में घूमते घूमते वो सभी वहाँ पहुँच जाते हैं जहाँ सेठ सेठानी जी रहा करते थे। वहीं सेठ जी का भवन निर्माण का काम चल रहा होता है। उनमें उनके बहू बेटे भी काम करने के लिए पूछते हैं और वही भवन निर्माण में उनके बहू बेटों को काम मिल जाता है, मजदूरी करने को मिल जाता है। वहाँ उन्हें पता चलता है कि यहाँ की सेठानी जी सोने का आंवला दान करती हैं। ये बात सुनते ही उन्हें लगता है कहीं ये हमारे माँ बाप तो नहीं, पर वो सोचते हैं कि हमारे माँ बाप के पास तो कुछ भी नहीं था, तो वो फिर वो हमारे माँ बाप कैसे हो सकते हैं। एक दिन उनके बहू बेटे सेठ जी को देख लेते हैं और उनसे माफ़ी मांगते हैं और कहते हैं, हम पैसों के लालच में अंधे हो गए थे, हमारी लालच के कारण आपको भी घर छोड़ना पड़ा, जबकि हमारे घर में जो कुछ भी था वो आपके ही किस्मत का था। सेठ जी अपने बहू बेटों को माफ़ कर देते हैं और फिर से वो सब एक बार साथ साथ रहने लगते हैं। तो ये थी आंवला नवमी की कथा। आपको कथा कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। राधे राधे।